Hello friends, mummy ki tasty Rasoi में आप सभी का स्वागत है। आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ multipurpose masala box. आइए बनाते हैं।
Multipurpose masala powder बनाने के लिए मैंने 4 टेबलस्पून ज़ीरा, 2 टेबलस्पून सौंफ, 2 टेबलस्पून साबुत धनिया, 2 टेबलस्पून काला नमक, 1 टेबलस्पून अजवाइन, 1 टेबलस्पून काली मिर्च, 5-6 लाल मिर्च, हाफ टेबलस्पून हींग। फ्रेंड्स, अगर आपने ये मसाला एक बार बना लिया तो आप इसे किसी भी तरह की चाट में यूज़ कर सकते हैं। पापड़ी चाट, दही भल्ला चाट, आलू टिक्की चाट। आप इसे अपने रायते में भी डाल सकते हैं। इससे हमारे रायते का टेस्ट डबल हो जाएगा। एक पैन लीजिए, इसमें हम अपना जीरा, धनिया, सौंफ, काली मिर्च, लाल मिर्च, इन सभी को डालकर अब इन्हें अच्छे से रोस्ट करेंगे। फ्रेंड, हमें इसे लो फ्लेम पर रोस्ट करना है जब तक कि इसमें से एक अच्छी सी खुशबू ना आने लगे। फ्रेंड्स देखिए, हमारी सभी चीज़ें अच्छे से रोस्ट हो गई है। इसमें से एक बहुत अच्छी सी खुशबू आ रही है। मैंने इसे 6-7 मिनट तक लो फ्लेम पर अच्छे से रोस्ट किया है। अब इस स्टेज पर हम गैस को कर देंगे बंद और अब हम अपनी इसमें अजवाइन डाल देंगे। फ्रेंड्स, जितनी हीट हमारी इस पैन में है उससे हमारी अजवाइन अच्छे से रोस्ट हो जाएगी। और अब हम इसमें अपनी हींग भी ऐड कर देंगे। इन सभी को अच्छे से मिला लीजिए। अब हम इसे ठंडा होने के लिए रख देते हैं। ठंडा होने के बाद हम इसे एक जार में अच्छे से ब्लेंड करेंगे। ये अब बिल्कुल ठंडा हो गया है। आइए अब इसे एक ब्लेंडिंग जार में लेकर पीस लेते हैं। अब हम इसमें हमारा जो काला नमक था वो भी मिला देंगे और इसे अब मिक्सी में अच्छे से ब्लेंड कर लेंगे। फ्रेंड्स, मैंने इसे अच्छे से बिल्कुल ब्लेंड कर लिया है। देखिए फ्रेंड्स, हमारा multi purpose masala box बिल्कुल रेडी है। आप इसे किसी भी तरह के रायते में, दही भल्ला चाट हो, आलू टिक्की चाट हो, पापड़ी चाट हो, किसी भी तरह की चाट में आप इसे डालकर खा सकते हैं। आप किसी भी एयर टाइट कंटेनर में इसे 3 से 4 महीने तक इजीली स्टोर कर सकते हैं। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए।